वहाँ एक सवाल आता है कि आ, सुविधा देने के चक्कर में हमारी प्रकृति से खिलवाड़ हो रही है। आपको भी पता है, बहुत सारे वन काटे जा रहे हैं, पहाड़ों को बोला जाता है कि वो राजा थे और पहाड़ एकदम खुशियाँ फैलाते थे, पहाड़ कट रहे हैं रास्ता बनाने के लिए। एक तरफ है कि हम जन जन को सुविधा दे रहे हैं कि वो दर्शन करने अच्छे से मार्ग पे जा पाएँ, घूमने, लेकिन कहीं ना कहीं हम प्रकृति को पूरी तरीके से छेड़ रहे हैं। तो इसका जो जैसे इंग्लिश में बोलते हैं कि कॉन्सिक्वेंसेस हैं, इसके जो दुष्परिणाम हैं वो हमें आगे झेलने को मिल सकते हैं।
अगर यदि संतुलन हो जीवन में, आपने एक रास्ता बनाया, उसके लिए मान लीजिए आपने हजारों पेड़ काट दिए, तो लाखों लगाए भी तो जा सकते।
जी।
पश्चिमी देशों में वो लोग यदि एक पेड़ काटते हैं, उससे पहले वो उसकी पूरी व्यवस्था कर देते कि उतने अधिक पेड़ वो लगा चुके हों।
अच्छा।
इसके लिए वो बहुत सजग हैं कि यदि एक पेड़ कटता है, किसी कारण से काटना पड़ता है, तो उसके समानांतर वो पेड़ लगा देते हैं। अब क्या है, मैं अपने परिवेश के आसपास देखता हूँ, लाखों पेड़ लगाए जाते हैं, लाखों। मैंने अपने क्षेत्र में देखा इतने पेड़ लगे, लेकिन वो एक सप्ताह के अंदर सब समाप्त।
सूख
क्यों? क्योंकि देखने वाला कोई नहीं। रखवाल। संतुलन यदि जीवन में हो तो कितना भी हम विकास कर लें, लेकिन एक मध्यम मार्ग बीच का निकलता है कि यदि हमने प्रकृति से कुछ लिया तो बदले में उसको इतना लौटा दे, इतना लौटा दे कि प्रकृति प्रसन्न रहे कि हाँ कोई बात नहीं, प्रकृति हमारी माँ ही तो है ना, वो हमें दे रही है लगातार, लेकिन वो जो हमें दे रही है उसके प्रत्युत्तर में हम लौटा क्या रहे हैं।
जी।
लौटाने की बात सबसे अधिक होनी चाहिए कि प्रकृति को हमने कितना लौटाया। मैं अक्सर लोगों से एक प्रश्न पूछता हूं बार बार, जिसका उत्तर किसी के पास नहीं होता, कि तुमने जन्म लिया, अब बताओ तुमने ऐसा कौन सा काम किया जिससे इस धरती का सौंदर्य बढ़ा हो।
जी।
अब उनको ये प्रश्न ही बड़ा आश्चर्यचकित कर जाता है, उनको समझ ही नहीं आता उत्तर क्या दे कि क्या काम किया, तो सोचने लग जाते हैं। एक भी काम नहीं गिना पाते हो जिससे उन्होंने इस धरती को सुंदर बनाने के लिए कोई काम किया हो। तो ये जो मैं पेड़ लगवाने वाली बात कर रहा हूँ, जल के प्रति सजग रहने वाली बात कर रहा हूँ, जो प्रकृति के तत्व हैं सारे के सारे, जल है, वायु है, जिससे हम मूल रूप से जुड़े हुए हैं।
जी।
तो बच्चे को अगर हम ये बताएं कि जल तत्व को तुझे संभाल, तत्वों की बात करें हम, क्योंकि इन्हीं पांच तत्वों से हम बने हैं।
जी।
तो यदि हम इन्हीं पंच तत्वों की रक्षा का पाठ बच्चों को पढ़ाते हैं तो इस धरती से जितना मर्जी ले लो, धरती मना नहीं करती। इतना है इस धरती के पास कि हम ले लेकर थक जाएंगे, किंतु हमें धरती की सुरक्षा के प्रति, उसके सौंदर्य के प्रति, उसकी स्वच्छता के प्रति, इन सब के प्रति भी पूर्ण रूपेण वास्तव में सजग होना पड़ेगा, केवल फाइलों में नहीं, कागजों में नहीं, यथार्थ रूप से।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।